कमलपूर नाम के एक गाव में जटाई नाम के एक बैल रहता है जटाई बैल को आलू इतने पैसंद है कि उसने अपना नाम जटाई से बदल कर आलू ही रख लिया है उसके साथ उसकी पत्नी छुटकी गाई और एक बेटा टिपा बैल रहते है सुनिये ओ जी ओ जटाई महराज आपसे ही बात कर रही हूँ तुमसे कितने बार कहां हो की मुझे जटाई नहीं आलू कहकर बुलाओ मैं तब भी जवाब दूँगा जब कोई मुझे आलू कहकर बुलाएगा मैं तक गई हूँ आपकी इस बक्वास की आधित की वज़ा से दुकान पर जाने के लिए देर हो रही है नाश्ता करके दवा हो जाओ यहां से जल्दी जटाई बेल अपने दुकान में आलू के चिप्स बना कर बेचता है उसके हाथ के बने नमकीन और मिच्छी वाले आलू के चिप्स को बहुत पसंद करते हैं कमलपूर वाले ऐसे उसका व्यापार बहुत अच्छे से चल रहा है लेकिन दिन बादिन उसकी व्यापार में कमी आती जा रही है वज़ा है पैकट में पैक चिप्स अलग-अलग आकर और अलग-अलग तरहा के स्वाद के इस बात कुछ परेशन से रहने लगता है अपना चटाई बैल को क्या बात है जी? आज आपको किसी ने आलू कहेकर नहीं बुलाया है क्या? ऐसे मो लटका कर आये हो? बात सिर्फ आलू कहने या सुनने वाली नहीं है चुटकी हमारा व्यापार दिन बादिम कम होता जा रहा है मुझे अब इस बात का डर लगा हुआ है कि कही मुझे अपने जान से प्यार आलू चिप्स की दुकान बंद करनी पड़ जाए ऐसे कहते हुए जिटाई कहता है कि इतने तरह के स्वाद के चिप्स बनाने के लिए बहुत से केमिकल इस्तिमाल करते है लोग ऐसे चिप्स के लिए उसके अच्चे चिप्स को चोड़ रहे है तब चुटकी गए ऐसे कहती है हर अच्छी दिखने वाली और स्वादिश चीज में केमिकल हो यह जरूरी नहीं होती है आप अपने उस नमक और मिच्ची वाले चिप से हट कर आगे की सोच कर देखो आप भी बेहतर कर सकते हो जी ऐसे चुटकी गाए अपने पती को समझाने की कोशिश करती है लेकिन जटाई को ये बात इतने आसानी से और जल्दी से कहा समझ में आती है तोड़ा सा वक्त गुसारता है और जटाई की दुकान पूरी तरह से बंद हो जाती है और जटाई अपने हाथ पर हाथ रगकर बैठ जाता है पिता जी ऐसे गासुन की तरह बेटे रहने से कुछ नहीं होगा मेरे पास एक बहुत ही अच्चा उपाई है और उससे स्पाइरेल पोटेटो कहते है बच्चों में बहुत मश्यूर है आगे के जानकारी के लिए आपको भी दिलकाब से धिकानी होगी तब तक के लिए गुडबाई जटाई को अपने बेटे की बातों पर भरोसा नहीं था इसलिए घर से बाहर निकल कर बच्चों से स्पाइरल पोटेटो को बारे में पूछता है सभी बच्चे स्पाइरल पोटेटो का नाम सुनते ही एकदम से खुश होकर जटाई से ऐसे पूछते है क्या आप भी वो स्पाइरल पोटेटो बनाने वाले हो आलो अंकर वाह सुनकर ही मुँ में पानी आ रहा है स्पाइरल पोटेटो बच्चों की बातों में इतने खुशी देखकर जटाई बेल को अपने बेटे की बातों पर येकिन होता है और वा अपने बेटे से बात करने के लिए जाता है मेरी कोई बात गलत लगी हो तो माफ कर देना बेटा मैं ये बात अच्चे से समझ गया हूँ कि दुनिया बदल रही है और हर काम में जोर का मुकाबला हो रहा है इसलिए मुझे जल्दी से स्पाइरल चिप्स के बारे में बता दे टेके केकर टिपा बिल अपने पिता को स्पाइरल पोटेटो चिप्स कैसे बनाते है केकर विश्थार में बताता है कहता है कि आलू को चिप्स की तरह ही काटना चाहिए लेकिन उन्हें अलग-अलग काटने की बज़ाए एक स्प्रिंग के आकार में काट कर उनमें एक लकडी लगा कर कटे, मीटे, नमकीन ऐसे हर तरह के स्वाद लगा कर अच्छे देल में फ्राई करके बेजने को कहता है पैकिट वाले चिप्स या तो घमाते हैं या फिर ज्यादा दाम में आते हैं आप एक आलू का स्पाइरल बना कर 10 रुपे में आराम से बेज सकते हो ज्यादा मुनाफे के लिए अपने ही केट में 500 के बेज डाल कर 500 किलो आलू उगा सकती हो टी के के कर जटाई बेल वैसे ही करता है और टिपा बेल भी अपने पिता की पूरी तरह मदद करता है ऐसे जटाई बेल स्पाइरल पोटेटो चिप्स बना कर बेचने लगता है बच्चे और बड़े बहुत शौक से उन्हें खरीद कर खाने लगते है इसे कहते हैं स्नेक्स क्या अस्वाद है काने में भी आसान है मज़ा ही आ गया है काकर भूडे दादा आपको तो दान्थ ही नहीं है फिर आप केसे का रहे हो इन्हें बिना दान्थों से भी का सकते हैं बच्चे ऐसे जटाई बेल का व्यापर पहले की तरह अच्छे से चलने लगते है जुम्लापूर नाम के एक गाव में कमला नाम की एक गाई अपने पती कमलेश और बेटे कमल के साथ रहती है कमला का पती कमलेश बेल एक पोस्ट मन है आसपास के दो चर गाव तक वहीं चिटिया पहुंचाने का काम करता है तोड़ा सा तो खाकर जाईए जी ऐसे ही बिना खाकर जाकर कब तिक यूही धूप में फिरते रहोगी तुम चिंता मत करो कमला आज बस्ते में सारे इसी गाव के चिटिया है जब भी भूक लगेगी जट से पहुंच जाओंगा घर ऐसे कहकर कमलेश बेल अपने काम पर चला जाता है और हर घर में चिटिया पहुंचाने का काम करता है ऐसे एक एक चिटिय देते हुई कमलेश बेल मोटी नाम के एक सुनार बेल के घर पहुंचता है मोटी बैया जी आपके नाम के चिटिया आई है जल्दी से आकर ले लो मुझे और बहुत सी चिटिया पहुंचना है तोड़ा सा सबर कर लो कमलेश तुम हर रोज थोड़ी ना आते हो मेरे गर आओ बेटो मैं अभी गर्मा गर्म चाई बना कर ले कर आता हूँ कभी भी बात भी नहीं करने वाला मोटी अचानक से इतनी अच्छे तरह से बात कर रहा है और मना करने के बात भी चाई पिला रहा है इससे कमलेश समझ जाता है कि इससे कुछ तो करवाना है और कमलेश का डर सच भी होता है मुझे ये बहुत अच्छे से पता है कमलेश इस गाव में बहुत से समझदर लोग है लेकिन इमानदार सिर्फ तुम ही हो इसलिए कल तुम जब अपने साथ छिटिया लेकर जाओगे तब समय मेरा एक कीमतिहार भी लेकर जाकर उस गाव के एक व्यक्ति को देना मोटी बिल कमलेश बैल को अपने साथ लेकर जाने के लिए मना लेते है टीके कहकर उसकी बात मानकर कमलेश भी अपने घर लोट जाता है और तब अपने पत्वी से ऐसे बात करता है आप तो भूक लगते ही भाग कर आने वाले थे ना सुभा से दोपहर हो गई है आगिर आप अब तक क्या कर रहे थे वो मोटी बाई नहीं है वही सुनर मोटी बाई है उन्हें मुझसे कुछ काम ता इसलिए देर हो गई है ऐसे कमलेश अपने पत्नी को सारी बात बताता है वो सुनकर कमला बे चिंता करने लगती है इतना खीमती सामान और लेकर जाना होता है जंगल के रास्ते से और बहुत से चोड डाकूओं का खत्रा होता है उससे ना हमें एक पैसा की कमाई होगी ना ही ये हमारा काम का हिस्सा है अगर डाकूओं ने देख लिया तो जान का खत्रा हो सकता है जी कोई बड़ी बात नहीं है कमला हर काम अपने स्वार्थ के लिए थोड़ी ना करते है ऐसे कहते हुई अगले दिन कमलेश अपनी चित्तियों के साथ मोटी बेल के उस कीमती हार को भी अपने साथ लेकर जाता है लेकिन कमलेश ये बात समझ नहीं पाता है कि उसकी पत्नी की कही हर बात सच होने वाली है जंगिल में तोड़ी दूद चल कर जाते ही कमलेश को कुछ डाकूर रास्ते में रोक लेते है और उसे उसका चिटियों का बस्ता खाली करके दिखाने को कहते है कमलेश इस बात से साथ इंकार कर देता है तब वो डाको बेल जरूर इस डाक्या के पास कोई कीन्ती सामान है पकड़ो इसे और छीनलो साथ कुछ जरूरत पड़े तो कतम भी कर दो ऐसे केते हुए वो डाको कमलेश के साथ हटपाई करने लगते है इसी हटपाई में कमलेश के सर जाकर एक पत्तर से जोर से ठकराता है और वही पर कमलेश की मौत हो जाती है डाको वो कीमती हार लेकर भाग जाते है ऐसे शाम हो जाती है लेकिन कमलेश अभी थक नहीं आ रहा है कहकर परिशन हो रही कमला को कमलेश की कही हुई कल की बात याद आती है इसलिए वो अपने बेटे कमल को लेकर मोदी के गर जाती है शाम के चार बचते ही घर लोट कर आते थे हर रोज वो अज इतने देर होने पर भी नहीं आ रहे है मुझे लगा आपके पास रुके है नहीं नहीं कमला बबी मैं कुद ही आपके गर आने वाला था मेरा कीमतिहार अभी तक नहीं पहुंचा है कहकर मोदी बैल की बाते सुनकर कमला गाय समझ जाती है कि उसे सिर्फ अपने केमतिहार के चिनता है कमलेश की कोई फिकर नहीं है इसलिए कमला अपने बैटे को लेकर अकेले ही जंगिल में चले जाती है तब उसे कमलेश की लाश एक पेड के नीचे नजर आती है मेरे डर सच हो गया ये नहीं क्या हो गया है कमलेश जी ओ कमलेश जी उठीए ऐसे कहते हुए कमला अकेली अपने पती को गाव में ले जाकर अंतिम समस्कार की तैयारिया करने लगती है तब एक एक करके उस विद्वा गाय की मदद करने के लिए सब लोग सामने आते है ऐसे कमलेश बेल का अंतिम समस्कार हो जाता है